सब्सक्राइब करें हमारा ओफिशल यूट्यूब चैनल और बेल आइकन दबा कर पाएं सभी नोटिफिकेशन गुरुग्राम में नाथुपूर में जुगियों में भीशन आग लग गई हैं तस्वीरें आप ये देख रहे हैं गुरुग्राम की नाथुपूर में जुगियों में भीशन आग लग गई सुभा करीब 10 बजे ये आग लगी है गुरुग्राम में नाथुपुर्ट में जुगियों में ये भीशन आग लगी और वहीं सुबा करीब दस बजे ये आग लगी है दमकर विभाग की दस गाड़ियों से भी ज्यादा आग पर उन्होंने काबू पा लिया है आपको बता दें कि सोमवार सुबा करीब 9 बजे गुरुग्राम के नाथुपुर इलाके में बनी जुगियों में अचानक आग लग गई आग की चुपेट में आने से वहाँ पर बनी करीब 100 जुगियां जल कर खाक उगई है और वहीं दमकल विभाग को सुबा 10 बजे आग की सूचना दी गई जिसके बाद गुरुग्राम के सेक्टर 29 दमकल केंद्र से 6 गाडियां और गुरुग्राम के अन्ने सर्विस फायर सर्विस टेशन से बाकी गाडियां मौके पर दमकल विभाग की एक दरजन गाडियों ने करीब 2 गंटे से आग पर काबू पाया वहीं हमें जानकारी देंगे मनू महता जी मनू महता आग कैसे लगी ये देखिए इस आग के पाना की कारणों के अभी तक जाच नहीं हो पाई है लेकिन अभी तक प्रारंबिक तत्यों में जो अभी तक सामने है उसकी वज़े कहीं नहीं यहीं माना जा रहा है कि शॉर्ट साकिट की वेज़े ये आग लगी थी धीरे धीरे ये आग इसके दर भीशन हो गई थी कि इसकी लप्ते दूर से देखी जा रही थी और दो घंटे की कड़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया गया गनीमत यह रही कि इस आग की वेज़े से कोई हता हत नहीं हुआ लेकिन नुकसान काफी हो गया है जो वहां पर लोग रह रहे हैं उनका काफी पैसों का भी नुकसान हुआ है इसके साथ उनका जो सारा समान था वो भी जलकर बिरकुल खाक हो चुका है फिलाल जिला परशाशन इन सभी की मदद के लिए आगे आ चुका है इनके लिए वेकल्पिक रहने की वेवस्ता के साथ साथ इनके खाने का भी जामत किये जा रहे है और दमकल विभाग इस आग लगेने की घटना की चाच शुरू कर चुका है जी जी मनु शुक्री आपका जानकारी देने के लिए तो वहीं हम आपको बता दें कि गुरुग्राम के नाथुपुर में जुग्यों में भीशन आग लगी सुबह करीब दस बजे याग लगी जिसे दमकल विभाग की लगबग एक दरजन गाडियों ने फिलहाल आग पर काबू पा लिया है वहीं हम आपको बता दें कि इस हाथसे में किसी को कोई जानी नुकसान नहीं हुआ है लेकिन हाथसे में लोगों के जमा पूंजी जो की लाखों रुपे में थी और सामान जलकर खाक हो गया है वहीं तस्वीरें सबसे पहले हम आपको दिखा रहे हैं गुरुग्राम के नाथपूर में जग्यों में भीशन आग लग गई ये तस्वीरें आप देख रहे हैं कि आग कितनी भयानक थी गुरुग्राम के नाथपूर में जुग्यों में ये भीशन आग लगी सुबह करीब 10 बजे ये आग लगी जिसमें दमकल विभाग की लगबग एक दरजन गाडियों ने आग पर अफिलाल काबू पा लिया है वहीं हम आपको बता दें कि इसाथ से में किसी को कोई जानी नुकसान नहीं हुआ पर लेकिन लोगों की जम्मापूर जल कर खाक हो चुकी है MH1 न्यूस पर आप ये तस्वीरे देख रहे हैं गुरुगराम के नाथुपूर का ये लाका जिदर जुगियों में भीशन आग लग गई और वहीं दमकल की 10 गाडियों से भी ज्यादा गाडियों ने इसाथ पर काबू पाया वहीं आपको बता दें किसी को कोई जानी नुपसान तो नहीं हुआ पर इसाथ से की लोगों की जम्मापूंजी जल कर खाक हो चुकी है और वहीं आग कैसे लगी इसके कारणों का अभी तक पता नहीं चला है यह तस्वीरें आप देख रहे हैं गुरुग्राम के नाथुपूर का यह इलाका जिदर जुगियों में यह भीशन आग लगी आग की यह तस्वीरें देख रहे हैं कि आग इतनी भयानत थी कि दमकल की दस से ज्यादा गाडियों ने इस आग पर काबू पाया है वहीं आपको बता दें कि इस हाथसे में किसी को कोई जानी नुकसान नहीं हुआ है लेकिन हाथसे में लोगों की जमा पूंजी जल कर खास हो चुकी है आपको बता दें कि करीब सुभा नौ बजे गुरुग्राम के नातुपूर इलाके में बनी जुगियों में अचानक आग लग गई वहीं इस इलाके में सौ जुगियां थी जो जल कर खाक हो चुकी है तस्वीरें आप देख रहे हैं यह आग इतनी भयानक थी कि लोगों की जमा पूंजी जल कर खाक हो चुकी है फिल्हाल ऐसाथ से में किसी को कोई जानी नुकसान नहीं हुआ यह तस्वीरें आप देख रहे हैं गुरुग्राम के नातुपूर इलाके की जहां सौ से ज्यादा जुगियां जल कर खाक हो चुकी है वह यह तस्वीरें आप देख रहे हैं सौमवार सुभा करीब नौ बजे गुरुग्राम के नातुपूर इलाके में बनी जुगियां अचानक इन में आग लग गई सौ की करीब यह जुगियां थी वहीं आपको बता दें कि इस हादसे में किसी को कोई जानी नुकसान नहीं हुआ पर लोगों की जमापूंजी जल कर खाक हो चुकी है और वहीं जुगियों में आग कैसे लगी इसके कारणों का भी अभी तक पता नहीं चल पाया है आपको बता दें कि गुरुग्राम के नातुपूर में सौ की करीब इन जुगियों में आग लग गई वहीं दमकल विवाग की दस से ज्यादा गाड़ियों ने आग पर काबू पाया यह तस्वीरें आप देख रहे हैं सबसे पहले MH1 न्यूस पर गुरुग्राम के नातुपूर में जहां सौ की जुगियों बीशन आग लग गई वहीं हम आपको बता दें कि गनीमत ये रही है कि हाथसे में किसी को कोई जाने नुपसान नहीं हुआ है पर वहीं लोगों की जमा पूंजी जल कर खाथ हो चुकी है